हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम है आपका DHAKAD CONCEPT के डिजिटल प्लेटफॉर्म में। और इस बार मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आपका जो जून है उसका सेकंड वीक का जीके, यानी कि हम पढ़ेंगे आज 8 से लगाकर 14 जून तक का आपका current affairs. और ये हर वीक में लेकर आता हूँ मैं आपको। अगर आप डेली का वीडियो नहीं देख पाते मेरा, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि वीकली आप वीडियो देखें। हालांकि थोड़ा डिटेल जो है एनालिसिस डेली होता है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताने की कोशिश करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। इस सेशन में हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस संगठन ने हाल में कीटाणुनाशक इकाई अल्ट्रा स्वच्छ को विकसित किया है? एक कीटाणुनाशक इकाई है जिसका नाम है अल्ट्रा स्वच्छ, ये नाम है। और इस कीटाणुनाशक इकाई में क्या होगा कि आप कुछ भी चीज़ें अगर डालेंगे, जैसे पीपीई किट भी अगर आपको, अ, कीटाणु हटाना है, उसमें से सैनिटाइज करना है उनको, तो भी आप डाल सकते हैं। तो ये विकसित करने वाले ऑर्गेनाइजेशन का नाम है डीआरडीओ। और डीआरडीओ जो है इन सारी चीज़ों को, जैसे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स है, फैब्रिक्स है, कपड़े भी हो सकते हैं, पीपीई किट है, इन सबको ये डिसइनफेक्ट कर सकता है। डीआरडीओ की अगर थोड़ी बात करें तो 1958 में इसकी स्थापना हुई है, दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और जी सतीश रेड्डी, जी सतीश रेड्डी इसके चीफ हैं, जी सतीश रेड्डी। तो ये डीआरडीओ के बारे में मैंने आपको बताया। अभी मैं जो आज आपको बताने वाला हूँ ये करीब 50 से लगाकर 60 एमसीक्यूज़ हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं। तो आप जो है अगर डेली नहीं देखते हैं तो एटलीस्ट इनके आंसर ज़रूर देखिएगा, ताकि आपको थोड़ा भी याद रहेगा, तो आपके आने वाले एग्जाम में बहुत काम का सेशन रहेगा ये। ये आपका जो है अल्ट्रा स्वच्छ, देखिए यहाँ पर नाम लिखा हुआ है और डीआरडीओ का लोगो लगा हुआ है। ये इस तरीके से, अ, अलमीरा टाइप या आप कह सकते हैं कि, अ, जो फ्रिज टाइप बना हुआ है, तो यहाँ पर ये अंदर चीज़ें, ये जैसे देखिए चीज़ें पड़ी हैं, यहाँ पर ऐसे रख के इसको डिसइनफेक्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो recently USA has announced to ban and declare a group as a terrorist organisation. What is the name of that group? America ने किस ग्रुप को प्रतिबंधित करने और उग्रवादी समूह घोषित करने की घोषणा की थी? तो इसका नाम है अंतिफा। तो ये अंतिफा ग्रुप क्या है, अभी जो अमेरिका में आंदोलन चल रहा है ब्लैक लीव्स मैटर वाला और या फिर आई कांट ब्रीद वाला, तो उसमें क्या है, ये अंतिफा समूह जो है थोड़ा सक्रिय है। और अंतिफा समूह के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो हिटलर के अत्याचारों के दौरान इसका जो है उदय हुआ था। और इसका ये कहना है कि ये एंटी फासिज्म है। एंटी फासिज्म का मतलब है कि जो ऐसी ताकतें जो फासिज्म को बढ़ाती है, फांसीवाद को बढ़ाती है, उनके खिलाफ ये है। और हम अगर ये कहें कि राइट विंग पार्टियां जो होती हैं, दक्षिणपंथी पार्टियां जो होती हैं, वो एक तरीके से, एक तरीके से यूँ समझ लीजिए कि, अ, फासिज्म की लाइन में ही होती है। लाइन में होने का मतलब है कि जो, अ, राष्ट्रवाद या मार्केटिज्म या कैपिटलिज्म को सपोर्ट करती है, पुरानी प्रथाओं को सपोर्ट करती है और, अ, संस्कृति को सपोर्ट करती है, उनमें ये इनकी विशेषताएं होती है। और इसी से अगर आप इसका इवोल्यूशन देखें दो चार स्टेप बाद में, तो वो फासिज्म की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देता है। तो ये जो है इसीलिए, अ, डोनाल्ड ट्रंप का विरोध भी कर रहे हैं, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप भी जो है एक राइट विंग पार्टी है।
और अंतिफा समूह को इसीलिए इन्होंने बैन करने की बात की है। अंतिफा समूह को अगर मैं बताऊं तो इस तरीके से ये लोग हैं जो ब्लैक कपड़े पहनते हैं, मास्क लगाते हैं और हेलमेट वगैरह पहनते हैं। इनकी पहचान सुनिश्चित नहीं होती है, इनका कोई स्पेसिफिक लीडर नहीं होता है। अभी ऐसा ऑर्गेनाइजेशन रहता है कि कोई भी व्यक्ति इसमें आ सकता है। इसको जो है आ, आप ये कह सकते हैं कि ये अनआइडेंटिफाइड पीपल होते हैं और हिंसा का हालांकि ये बोलते हैं कि समर्थन नहीं करते, लेकिन कई जगह जो है हिंसक वारदात भी होती रहती है। अभी आपको पता होगा कि 2020 में जो वहाँ अमेरिका है वहाँ पर जॉर्ज फ्लॉयड का जो है एक व्यक्ति जो व्यक्ति था उसको पुलिस वाले ने घुटने के नीचे दबाकर सात आठ मिनट तक उसकी हत्या कर दी थी, हत्या कर दी थी यही बोलना पड़ेगा अब तो। तो इसके बाद में ये प्रोटेस्ट अमेरिका में हो रहे हैं और काफ़ी सारी कंट्रीज़ में भी ये जो है बढ़ गए हैं। कई सारे तो ऐसा बोल रहे हैं कि ये जो 2020 का साल है 1968 से सिमिलर दिख रहा है। 1968 में भी वहाँ क्या हुआ था कि मार्टिन लूथर किंग की हत्या हुई थी और जो अश्वेतों के बहुत बड़े लीडर थे, गांधी जी से इंस्पायर भी थे मार्टिन लूथर किंग। और उसी साल जो है रिचर्ड निक्सन जो वहाँ के प्रधानमंत्री थे उनकी भी हत्या हुई थी। तो उस साल जो अमेरिका में कयोस केयोस था उसी तरीके का ऐसा देखने में आ रहा है कि 2020 में हो रहा है। तो वहाँ पर करीब 50 राज्य अमेरिका में और उनमें से 40 राज्यों में करीब करीब प्रोटेस्ट चल रहा है। तो ये प्रोटेस्ट इसलिए चल रहा है कि अश्वेतों को, जो अफ्रीकन अमेरिकन वहाँ पर है, अश्वेतों को भी वहाँ के पूरे अधिकार हैं और उनको जो ट्रीटमेंट किया जा रहा है, उनको जो उनके मानवाधिकारों का जो हनन हो रहा है वो हनन ना हो, उसके लिए सारी बातें चल रही हैं। चलिए आगे बढ़ें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये यूएसए है, आप देख लीजिए यूएसए की पोजीशन मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर ये जो है ग्रीन कलर में आपको दिख रहा है, एक मिनट, ये जो ग्रीन कलर में आपको दिख रहा है ये आपका यूएसए है, ग्रीन ग्रीन कलर में। और I think pen is not working. हाँ, नाउ ये जो है ये ग्रीन कलर में अलास्का, ये यूएसए से ख़रीदा था, यूएसए ने ख़रीदा था रशिया से, इसका राज्य है अलास्का जो है, आपको पता होगा साढ़े सात मिलियन डॉलर में अमेरिका ने एक बार इसको खरीदा हुआ 1867 में। और ये अमेरिका है और अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन, वहाँ के राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप और चुनाव होने वाले हैं अभी। तो ये चीज़ें जितनी भी मैं बता रहा हूँ ये बहुत मैटर करती हैं। अमेरिका के पड़ोसी हैं कनाडा, नीचे है मैक्सिको, ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन है, ये नॉर्थ पैसिफिक ओशन है और ये अमेरिका और कनाडा के बीच में जो बाउंड्री बनाती है पांच झीलें हैं, तो मीठे पानी की झीलें हैं, काफ़ी प्रसिद्ध हैं। तो ये वाला जो है हिस्सा अमेरिका से रिलेटेड है। चलिए नेक्स्ट की अगर हम बात करें, ये अमेरिका का देखिएगा कितने स्पेसिफिक जो है इन राज्यों का बंटवारा हो रखा है। देखिए सीधी रेखा में एक स्क्वायर में इन राज्यों की बाउंड्री है। हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो है अलग तरीके से बंटवारा हुआ है। तो इस तरीके से ये राज्य बने हुए हैं। देखिए ये जो छोटे छोटे स्क्वायर में दिख रहे हैं सारे राज्य, आप देखिए नाम पढ़िएगा, नेवादा है और मोंटेना है, नॉर्थ डकोटा है, ओक्लाहोमा है, ये सारे जो है न्यू मैक्सिको है, टेक्सास है, लुसियाना है, ये इधर न्यूयॉर्क वगैरह है, वॉशिंगटन ये जो है आपका यहाँ पर है, वॉशिंगटन डीसी जो कैपिटल है। तो ये राज्य वहाँ के। और अमेरिका से रिलेटेड ही एक और खबर है ये कि निम्न में से कौन सा उष्णकटिबंधीय चक्रवात हाल में मैक्सिको की मैक्सिको की खाड़ी मैक्सिको की खाड़ी में बना है और अमेरिका की तरफ बढ़ रहा है। तो उस समय ये खबर थी ये, और ये वाला तूफान था क्रिस्टोबल। तो एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, आपके आपको पूछा जा सकता है। ये आप देख रहे होंगे यहाँ नीचे, ये जो नीचे है ये मैक्सिको की खाड़ी है, और ये जो मैक्सिको गल्फ ऑफ मैक्सिको आपको दिख रही है, तो ये मैक्सिको की खाड़ी से इस तरीके से ऐसे बढ़ रहा था। तो यहाँ पे जो लुइसियाना प्रांत है और इधर जो है ये ये दो नदियाँ प्रसिद्ध है अमेरिका में, मिसिसिपी और मिजोरी, ये दो नदियाँ हैं, इनका डेल्टा यहाँ पर बनता है। तो इधर जो है बढ़ रहा था ये, और कुछ नुकसान भी हुआ था हालांकि उस समय। उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो है यहाँ पर आते रहते हैं। एक यहाँ पर 2004 या 5 में सबसे बड़ा तूफान जो आया था उस समय कैटरीना उसका नाम था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो ये तूफान का मैं बता रहा था आपको, अब तो ख़त्म हो गया ये। तो इस तरीके से ये ये बढ़ रहा था। यहाँ पर मैंने आपको बताया था गल्फ ऑफ मैक्सिको है। आपको पता है मैक्सिको की जो गल्फ है, ये गल्फ और कहीं पर होती है बे, बे और गल्फ में ये फ़र्क होता है कि गल्फ और बे तीनों तरफ से पानी से घिरी होती है। ये तो कंफर्म है कि ये देखिए, ये एक, ये दो और ये तीन तरफ से पानी से घिरी हुई है, और बे भी इसी तरीके से पानी से घिरी होती है। लेकिन गल्फ जो है थोड़ा सकड़ा रास्ता होता है। अब देखिए यहाँ मिलने वाला जो ये जो रास्ता है समंदर से मिलने वाला, ये सकड़ा रास्ता है। जबकि अगर आप अगर आप देखें कि भारत भारत के बारे में अगर यहाँ पर मैप है तो मैं बताता हूँ आपको भी, इंडिया की तरफ भी जो है भारत में आ, मैपिंग अगर आप देखें, ये भारत का मैप है देखिए, तो यहाँ पे आ, ये बे ऑफ बंगाल है, ये बे ऑफ बंगाल है, और ये जो बे ऑफ बंगाल है देखिए इधर से पानी से घिरी हुई है, इधर, इधर और इधर, लेकिन ये रास्ता जो है काफ़ी चौड़ा रास्ता है, इतना सकड़ा रास्ता नहीं है। तो गल्फ और बे में यही डिफरेंस होता है कि तीनों दोनों तीनों तरफ से पानी से घिरे हुए रहते हैं, लेकिन गल्फ का जो रास्ता है वो थोड़ा सकड़ा रास्ता होता है और बे का जो रास्ता है वो थोड़ा बड़ा रास्ता होता है, बाकी समंदर से छोटा टेरिटरी होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। निम्न में से किस देश में हाल में आर्कटिक तेल रिसाव की घटना हुई? तो आर्कटिक तेल रिसाव की घटना जो है रशिया में हुई है। और रशिया में क्या चीज़ें हुई है, वहाँ पर एक नदी है, उस नदी का नाम है अंबरनाया नदी। तो ये अंबरनाया नदी में ये घटना हुई है और वहाँ पर जो इलेक्ट्रिक उत्पादन करने वाली कंपनी है उसने ये आपका ऑयल है उसके टैंक बना रखे थे काफ़ी सारे, और उनको <clears throat> क्या कर रखा था, परमाफ्रॉस्ट टेम्परेचर पे जो बर्फ़ जमी रहती है, परमा परमाफ्रॉस्ट का मतलब ही होता है कि ज़ीरो डिग्री से कम, तो बर्फ़ की परत पे कई सारे ऐसे इस तरीके से टैंक बना रखे थे जिसमें डीजल भरा हुआ रहता लाखों टन। अभी क्या हुआ कि इनका मेंटेनेंस वगैरह सही से हुआ नहीं, और थोड़ा ग्लोबल वार्मिंग और वहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं <clears throat> रशिया में, तो वहाँ पे क्या हुआ कि जो जो कस्बा है वहाँ का नॉरलिस्क, और नॉरलिस्क कस्बे में क्या है, वहाँ पर इंडस्ट्री वगैरह बहुत है, तो वहाँ पर टेम्परेचर भी बढ़-, बढ़ा हुआ था, धीरे धीरे बढ़ रहा था। तो ये जो बर्फ़ है ना ये थोड़ा पिघल जाता है और इनका मेंटेनेंस नहीं हुआ था तो लीकेज की घटना होती है और बाद में जब बर्फ़ पिघल जाता है तो ये टैंकर गिर जाते हैं और इन टैंकर के गिरने से जो है पूरी नदी में प्रदूषण की घटना हो जाती है। ये देखिए आप अंबरनाया नदी आप देख रहे होंगे और ये जो है ये ऑयल फैला हुआ है एक्चुअली, और यहाँ पे इमरजेंसी लगा दी गई है। इमरजेंसी लगाने का कारण ये है कि यहाँ पर आग नहीं लग जाए, अगर आग लग जाएगी तो और डिजास्टर्स हो जाएगा। हालांकि इसके नीचे देखिए ये थोड़ा साफ पानी है, यहाँ पर इन्होंने बैरिकेड्स लगा दिए हैं कि ताकि आगे नहीं बढ़े ऑयल, क्योंकि ये तो ऊपर तैरता है। तो यहाँ पे जो जलीय जंतु हैं, बहुत सारी जो इकोलॉजिकल डिज़ास्टर होगा, यहाँ पे कई सारे जलीय जंतुओं की भी मृत्यु हो जाएगी। और ऐसा बोला जा रहा है कि अगर इसको साफ़ किया जाए तो हो सकता है कि पुरानी स्थिति में लौटने में आठ से दस साल लग जाएँ। तो ये कई सारी चीज़ें जो है वहाँ पर हो रही है रशिया में। और ये जो है रशिया में एक बार पहले भी घटना हुई थी, उसी उसी तरह की ये घटना है, लेकिन वो घटना जो है वो वो जो है 96 में जो घटना हुई थी वो वो इतने लेवल पे भी नहीं थी, जबकि ये उससे भी ज़्यादा हम कह सकते हैं कि बड़ी घटना है। तो ये सारी चीज़ें रशिया के बारे में है। और करीब बीस हज़ार टन जो है, बीस हज़ार टन यहाँ पर ऑयल गिरा है। और ग्लोबल वार्मिंग की अगर हम बात कर रहे हैं तो ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए कई सारी चीज़ें जो की गई हैं, अगर हम उन चीज़ों को करते तो इस तरीके की घटनाएं जो है नहीं नहीं होती है। जैसे पेरिस क्लाइमेट जो है 2015 में हुआ था, उसमें बोला गया था कि हमारा जो टेम्परेचर है वातावरण का वो दो डिग्री सेल्सियस से कम रखना है हमें, दो डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं बढ़े। जब हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू किया था, औद्योगिकरण शुरू किया था, उस समय का जो टेम्परेचर था, एवरेज टेम्परेचर पृथ्वी का, उससे अगर वो दो डिग्री से हम कम रख पाए ना तो भी हम फ़ायदे में रहेंगे। अगर दो डिग्री से ज़्यादा बढ़ गया तो पानी का लेवल समुद्र में एक दशमलव एक मीटर ऊंचा चला जाएगा और उससे कई सारे तटीय देश जो हैं डूबने की कगार पर भी आ जाएंगे। तो ये टारगेट रखा है कि दो डिग्री से कम रखें उस लेवल से जो इंडस्ट्रियलाइजेशन लेवल था, इवन इसको डेढ़ डिग्री अगर रख पाएँ तो हमें और भी जो है सुविधा होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें जो पर्यावरण के लिए आजकल हो रही हैं वो करने की ज़रूरत है। एक ट्यूलिप करके एक सरकार की योजना है और ये ट्यूलिप प्रोग्राम जो है इसमें यू का क्या मीनिंग है आपको पूछा जा रहा है। तो ट्यूलिप प्रोग्राम का पूरा नाम देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने, the urban learning internship programme. ये जो the urban learning internship programme है ये क्या कर रहा है कि जो जो इंजीनियर्स हैं, जो ग्रेजुएट्स हैं, जिनको जिनको कि इंटर्नशिप की ज़रूरत होती है, इंटर्नशिप के लिए वो कई सारी कंपनियों में जाते हैं, तो ये इंटर्नशिप ऐसा बोला जा रहा है कि अभी लोकल बॉडीज़ में दे दी जाए। लोकल बॉडीज़ का मतलब है कि नगर निगम, नगर पालिका, इनमें दे दी जाए। साथ ही साथ जो दूसरे प्रोजेक्ट है जैसे स्मार्ट सिटी के प्रोजेक्ट है, तो स्मार्ट सिटी के प्रोजेक्ट में भी जो है इन लोगों को इन्वॉल्व किया जा सकता है, इनकी एक्सपर्टीज़ का फ़ायदा लिया जा सकता है। इवन इनको, इनको भी फ़ायदा होगा, इनकी ट्रेनिंग वगैरह से अच्छे से होगी और बहुत सारी चीज़ें जो है इसमें फ़ायदेमंद होगी इनके लिए भी। तो ये प्रोग्राम आपका जो चालू किया गया है ministry of housing and urban affairs plus A I C T जो है all India all India council of technical education, इसके द्वारा ये चालू किया गया है। और ये जो है करीब एक आठ हफ्ता से अट्ठारह महीने की ये ट्रेनिंग हो सकती है। और यहाँ पर करीब ये बोला जा रहा है कि पच्चीस हज़ार लोगों को जो है इससे बेनिफिट मिलेगा। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर अच्छी हो सकती हैं ट्यूलिप के कारण। तो ये स्कीम जो है आपको पूछी जा सकती है, इवन इसका फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि विमेंस एशिया फुटबॉल कप 2020 जो है किस कंट्री में होस्ट होगा, तो ये इंडिया में होस्ट होगा। और ये इंडिया के लिए एक अच्छी बात है क्योंकि फुटबॉल को इंडिया प्रमोट कर रहा है धीरे धीरे, तो काफ़ी सारी चीज़ें जो है इसमें हो सकती है। और ये एशियन फुटबॉल कप जो है इसका हेडक्वार्टर एक्चुअली कुआलालंपुर में है और मलेशिया में है, और इसके सलमान बिन इब्राहिम जो है यहाँ के हेड हैं। तो इन सलमान बिन इब्राहिम ने ही जो है ये ख़त लिखकर जानकारी दी थी हमारे यहाँ पर A I F A, A I double F है, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, उसके अध्यक्ष प्रफुल्ल पटेल। तो प्रफुल्ल पटेल को ये जानकारी दी है कि 2022 का जो महिला एशिया फुटबॉल कप है ये भारत में हम कराने की घोषणा कर रहे हैं। और इससे पहले भी टूर्नामेंट हो चुके हैं भारत में, अंडर 17 पुरुषों का और अंडर 17 जो है महिलाओं का दोनों हो चुके हैं। अंडर 17 जो पुरुषों का हुआ था वो 2017 में हुआ था, पुरुषों का, मेल का, और जो फीमेल का हुआ है वो 2020 में जो है फीमेल का हुआ है। इट मीन्स यहाँ पर बोला गया था होने के लिए, वो कैंसिल हो गया है, अभी 2021 में होगा, तो ये भी भारत में होना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें <clears throat> प्रशांत महासागर स्थित किस देश ने हाल में स्वयं को कोरोना मुक्त घोषित किया है, तो फिजी ऐसा देश है जहाँ की पॉपुलेशन कम है और वहाँ पर नए मामले कोई भी नहीं आए, तो ये कोरोना मुक्त घोषित हो गया है। स्थायी प्रतिनिधि विश्व व्यापार संगठन में किसे बनाया गया, तो ब्रजेंद्र नवनीत है, इनको बनाया गया है। राजीव टोपनो जो है इनको वर्ल्ड बैंक में भेजा गया है, और वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक में जो ये बहुत सारे अधिकारी हैं वहाँ पर जो ईडीज़ वगैरह होते हैं तो उन ईडीज़ का जो है इनको सहायक बनाया गया है वर्ल्ड बैंक में। और गायत्री कुमार को यूके का, यूके में राजदूत बनाया गया है और रवीश कुमार को जो है फिनलैंड में राजदूत बनाया गया है। तो ये ऑप्शंस भी जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने हाल ही में एक योजना चालू की जिसके द्वारा शहरी वनों के क्षेत्रफल में वृद्धि की जानी है। इस योजना का क्या नाम है, तो ये नगर वन योजना है जहाँ पर नगरों में जो है वन विकसित किया जाना है। करीब ये बोल रहे हैं कि 200 ऐसे वन विकसित करेंगे हम नगरों में, और उन नगरों में वन विकसित करने के लिए भूमि जो है जो, जो वहाँ की लोकल बॉडीज़ हैं वो प्राप्त, वो प्रदान करेगी, और जहाँ खाली जगह है वहाँ पर ये इस तरीके से कर सकते हैं। और इसके लिए इन्होंने जो रोल मॉडल लिया है वो पुणे का एक शहरी वन है, उसका नाम है वारजे अर्बन फॉरेस्ट। तो वारजे अर्बन फॉरेस्ट को उन्होंने मॉडल के तौर पर लिया है और आने वाले पाँच सालों में ये 2000 वन जो है विकसित करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें कौन सा राज्य इनर लाइन परमिट का हिस्सा नहीं है, तो इसमें जो है आसाम इनर लाइन परमिट का हिस्सा नहीं है। इनर लाइन परमिट का मतलब है कि इन राज्यों में जाने से पहले वहाँ पर परमिशन लेना होती है और वहाँ पर आपको वहाँ पर आप रुक नहीं सकते, यानी स्थायी निवास नहीं कर सकते हैं। तो ये असम में भी अभी डिमांड उठ रही है, बाकी इन राज्यों में। और इन राज्यों में जो नीचे नीचे जो लिखा है कहाँ कहाँ पर है, तो अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर एक राज्य और है। तो इन चार राज्यों में इनर लाइन आईएलपी परमिट की व्यवस्था है। इसके लिए मैंने काफ़ी डिटेल में बताया था, ये सी ए एन आर सी से भी जुड़ा हुआ है, तो आप उस दिन का वीडियो देख लीजिएगा आठ तारीख का, उसमें आपको मिल जाएगा। रिसेंटली जो है थर्टी वन ईयर्स हो गए तियानमेन स्क्वायर मैसेकर के, तो ये जो है किस कंट्री से रिलेटेड है, तो चाइना से रिलेटेड है। वहाँ लोकतंत्र विरोधी, लोकतंत्र के समर्थन में प्रोटेस्ट हुए थे और लोकतंत्र के समर्थन में जो प्रोटेस्ट हुए थे उसमें चाइना ने बड़ा दमन किया था बड़े लेवल पर। नाइनटीन एटी नाइन की बात है ये। और उस दमन के कारण जो है चाइना का तियानमेन चौक जो है बहुत प्रसिद्ध है, वहाँ पर बीजिंग में ये चौक है। और ये आप तस्वीरें अगर देखें तो ये जो है ये साइकिलें वगैरह जो सारी दिख रही हैं आपको, ये कुचल दी गई हैं। और ये जो ये जो लोग हैं ना, ये बड़े ही बेदर्दी से वहाँ पर मार दिए गए, सेना उतार दी थी चाइना ने। तो इस तरीके से ये तियानमेन चौक काफ़ी नरसंहार बोला जाता है, करीब दस हज़ार स्टूडेंट की वहाँ पर मृत्यु हो गई थी। यहाँ पर लिखा है कि 2021 में एक यूनिक ट्विन सम्मेलन का आयोजन करेगा, कौन करेगा, तो डब्ल्यू ई एफ करेगा, यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम करेगा। और ये ट्विन सम्मेलन इसलिए बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो है वर्चुअल समिट भी होगी और फिजिकल समिट भी होगी, दोनों समिट जो है यहाँ पर होगी। ये जो आ, बात कर रहा हूँ मैं डब्ल्यू ई एफ की, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है ये नॉन प्रॉफिटेबल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो दूसरी संस्थाओं के साथ में काम करता है। इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में है और इसकी स्थापना जो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। और इसका जो ये इक्यावनवा समिट होगा, ये कौन सा समिट होगा, इक्यावनवा समिट होगा। और ये समिट जो होगा दावोस में होगा। दावोस, दावोस कहाँ पर है, स्विट्जरलैंड में है दावोस। और इस समिट को चूंकि बहुत इंपॉर्टेंट माना जा रहा है क्योंकि इकोनॉमिक रूप से जो है अभी रिसेशन आ रहा है, उसमें हो सकता है कि समाज सेवी, पत्रकार, नेता, ये सारे लोग जो जुड़ेंगे, स्टूडेंट्स वगैरह जुड़ेंगे, तो शायद कुछ अच्छी चीज़ें निकल कर आए। इसलिए इसकी थीम भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी थीम को नाम दिया गया है the great reset, the great reset, यानी ये वर्ल्ड जो है इसको वापस हम रीसेट करें, तो द ग्रेट रीसेट जो है इसकी थीम का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। निम्न में से किस संगठन के द्वारा हाल ही में एनजीओ को विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा तंबाकू विरोधी अभियान में योगदान के लिए पुरस्कृत किया गया है? तो सीड्स नाम का ये एनजीओ है जिसने झारखंड और बिहार में बहुत अच्छा काम किया है, तो इसको डब्ल्यू एच ओ ने अभी पुरस्कृत किया है। नेक्स्ट हम बात करें, निम्न में से किस संगठन ने हाल में भुगतान अवसंरचना अवसंरचना कोष विकसित करने का स्थापित करने का घोषणा की है? तो ये आरबीआई है। 500 करोड़ का अवसंरचना कोष होगा और जो डिजिटल पेमेंट्स हैं उसमें पीओएस का नाम आपने सुना होगा, पॉइंट ऑफ सेल, उसके उसमें वृद्धि के लिए सारी चीज़ें की जाएगी। तो इसमें 250 करोड़ तो आरबीआई देगा और 250 करोड़ जो है अदर सोर्सेज जो भी आपके जो क्रेडिट कार्ड नेटवर्क ऑपरेटिंग कंपनियां हैं, क्रेडिट कार्ड नेटवर्क का ऑपरेट करती हैं, वो देंगी। तो इससे क्या होगा कि क्रेडिट कार्ड के स्वैपिंग भी बढ़ेंगे और साथ ही साथ जो है उनको भी फ़ायदा होगा, जो दुकानदार है उनको भी फ़ायदा होगा। और ये स्पेसिफिकली क्या किया जा रहा है कि टायर थ्री से टायर थ्री सिटीज़ से टायर सिक्स सिटीज़ के बीच में ये स्थापित किया जाएगा। तो ये आरबीआई के द्वारा क्लासिफिकेशन है कौन सी सिटी क्या है, जैसे टायर सिक्स सिटी में पाँच हज़ार से कम की पॉपुलेशन वाले टायर सिक्स सिटी कहलाते हैं।
नेक्स्ट है, नासा ने हाल में घोषणा की है कि एस्टेरॉयड जो है बहुत ही पास से गुजरा है पृथ्वी के और ख़तरनाक क्षुद्र ग्रह हो सकता है, क्योंकि ज़्यादा पास से गुजरता है तो ये कहा जाता है कि वो हैजार्डस एलिमेंट हो सकता है, हैजार्डेड एस्टेरॉयड हो सकता है। तो ये इसका नाम जो है फर्स्ट नंबर पर है। और एस्टेरॉयड जो है ये इस तरीके के एस्टेरॉयड होते हैं, पत्थर जो पृथ्वी से टकरा भी सकते हैं। अभी तक तो ऐसी घटना बोलते हैं कि पहले हुई, अभी तो नहीं हुई। और ये एस्टेरॉयड बेल्ट एक्चुअली, ये देखिए एस्टेरॉयड बेल्ट है, छोटे छोटे जो ग्रह आपको दिख रहे हैं ये वाले, ये मार्स और जुपिटर के बीच में होते हैं। लेकिन कई बार जो है कुछ एस्टेरॉयड जो है इधर भी इधर भी जो है पृथ्वी का इसका सन का चक्कर लगाते हैं और पृथ्वी की जो ये जो पाथ है पृथ्वी का, ये जो घूमने का पाथ है, इसमें से कहीं आसपास होकर निकलते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारा सौरमंडल का पिक्चर है ये। एफ का बारे में बताना है आपको तो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है और फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट इसलिए यहाँ पर बता रहा हूँ क्योंकि अभी जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है वो काफ़ी हद तक जो है कम हो रहा था, लेकिन अभी जून के महीने में काफ़ी सारी कंपनियों में फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट बढ़ा है। इसमें स्पेसिफिक नाम जो है रिलायंस का राइट इशू आया है अभी करीब भारत का सबसे बड़ा राइट इशू है तिरपन हज़ार एक सौ चौबीस करोड़ का, वहाँ पर पैसा आया है। प्लस जो कोटक महिंद्रा बैंक है तो कोटक महिंद्रा बैंक में भी काफ़ी सारी जो है इक्विटी उन्होंने बेची है, तो उसमें भी इनका पैसा आया है। तो इसके कारण जो है एकदम मार्केट उड़ गया है। और अगर हम बात करें जून के पहले हफ्ता की, तो जून के पहले हफ्ता हफ्ता में ही सिर्फ जो है करीब करीब इक्कीस हज़ार करोड़ का जो है इन्वेस्टमेंट हुआ है एफ पी I के थ्रू। अभी एफ पी I क्या, एफ डी I क्या है, ये मैं डेली जी के में बता चुका हूँ आपको, तो वहाँ जाकर देखिएगा। किस दिन को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है सात जून को। यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है, इसको सात जून कर लीजिएगा आप। सेवन्थ जून को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब ये जो ये जो मैं बता रहा हूँ विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, एक्चुअली विद विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, ये जो पहला मैंने ऑप्शन लिखा है ये तो विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है, ये विश्व खाद्य दिवस ये मनाया जाता है सोलह अक्टूबर को वैसे तो, लेकिन विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है सात जून को। दोनों में कंफ्यूज नहीं होएगा। ये खाद्य दिवस तो भूखमरी रोकने के लिए उस तरीके से मनाया जाता है जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मनाया जाता है उसके स्थापना दिवस पर। लेकिन ये जो सुरक्षा दिवस है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, ये मनाया जाता है कि खाद्य से जनित जो बीमारियाँ, फूड बॉर्न डिसीज जो हैं, उनके बारे में अवेयरनेस फैलाई जाए, उसके लिए ये मनाया जाता है। और ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मनाया जाता है। तो ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, वो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मनाया जाता है। और इस बार की जो सात जून की थीम रही है वो रही है फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिजनेस। जो फूड सेफ्टी है, हाइजीनिक रखना, उससे फैलने वाली बीमारियों को रोकना, उसी के लिए मनाया जाता है food safety everyone's business. Food safety जो है हर एक का बिजनेस, इस तरीके से इसकी थीम रखी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें किस राज्य के द्वारा हाल में जनजातीय क्षेत्रों में आदिवासी छात्रों के लिए मेगा शैक्षणिक परिसर बनाए जा रहे हैं, तो ये उड़ीसा है। उड़ीसा में आदिवासी छात्रों के लिए संथाल और जो दूसरी जनजातियां हैं वहाँ पर भू भू भूयान है, तो इनके लिए क्या किया जा रहा है कि मेगा शैक्षणिक परिसर बनाए जाएंगे, वहीं रहना, खाना पीना, ट्रेनिंग वगैरह सारी चीज़ें वहीं होगी। करीब तीन हज़ार लोग एक साथ पढ़ पाएँ, ऐसी वहाँ की इन्फॉर्मेशन है। तो ये जो है यहाँ पर उड़ीसा में कौन सारी चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट मैंने लिखी है, आप पढ़ लीजिएगा, इसको देख लीजिएगा। ये उड़ीसा राज्य है, यहाँ पर मैंने बताया था बे ऑफ बंगाल है। यहाँ पर एम्फन तूफान अभी आया था हाल ही में, और कोणार्क सन टेम्पल को भी यहाँ पर जो है सोलर से चलने वाला पहला मंदिर घोषित किया गया था, उसको ब्लैक पेगोडा भी बोला जाता है कोणार्क के सन टेम्पल को, दस रुपये के नोट के पीछे जो है उसको। और यहाँ पर एक भीतरकनिका उद्यान है जहाँ पर ऑलिव रिडली टर्टल जो है यहाँ पर नेस्टिंग के लिए आते हैं। तो ये यहाँ पर का बॉर्डर जो है बहुत फेमस है। यहाँ चिल्का लेक भी जो है सबसे बड़ी लेगून खारे पानी की झील है भारत में। नेक्स्ट अगर हम बात करें, हाल में प्रधानमंत्री ने ऑनलाइन सम्मेलन स्पीक मेके को संबोधित किया, निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये जो स्पीक मेके है इसका पूरा नाम है society for the promotion of Indian classical music and and cultural culture among the youth, amongst the youth. यानी कि ये जो भारत का सोसाइटी और कल्चर है उसको प्रमोशन करना है इंडियन क्लासिकल म्यूजिक और कल्चर को यूथ के, यूथ में। तो 1977 में इसकी स्थापना हुई थी और ये तभी से सम्मेलन होता आ रहा है। एक से सात जून को ये सम्मेलन होगा और प्रधानमंत्री मोदी ने जो है इसमें, इसमें एड्रेस किया था, वर्चुअली एड्रेस किया था उसको। किस राज्य के पुलिसकर्मियों को स्पंदन अभियान की शुरुआत की है? तो छत्तीसगढ़ में की है। इनको काउंसलिंग वगैरह दी जाए और काउंसलिंग देने के साथ साथ में इनकी जो दूसरी चीज़ें हैं, मेंटल ट्रेनिंग वगैरह, बहुत सारी चीज़ें, संगीत, योग, इन इनसे रिलेटेड प्रॉब्लम जो है के बारे में इनको अवेयरनेस फैलाई जाए ताकि ये अच्छे से काम कर पाएँ। क्योंकि ये जो जिस टेंस सिचुएशन में काम कर रहे हैं तो वहाँ पर आत्महत्या की घटनाएँ बहुत सारी बढ़ रही हैं। तो छत्तीसगढ़ सरकार का एक बहुत अच्छा कह सकते हैं कि कदम है। छत्तीसगढ़ के CM, governor, capital, national park के सारे मैंने दिए हैं, यहाँ पर देख लीजिएगा आप। और ये इंद्रावती रिवर बहुत फेमस है जहाँ पर चित्रकूट फॉल है, इस पर ये प्रोजेक्ट भी बनाया जा रहा है। नेक्स्ट है विश्व ओशन दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो आठ जून को वर्ल्ड ओशन डे मनाया जाता है। और इस बार की ओशन डे की थीम रही innovation for a sustainable sea, innovation for a sustainable sea. तो ये जो है इस, इस वर्ष की थीम रही है और यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये मनाया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें किस राज्य ने हाल ही में गैरसैंण को अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया? तो उत्तराखंड है, वहाँ की राजधानी ऑलरेडी पहले है देहरादून, लेकिन अभी जो है यहाँ पर ग्रीष्मकालीन राजधानी इन्होंने बना दी है। उसी तरीके से जैसे हिमाचल प्रदेश में पहले धर्मशाला और शिमला दो राजधानी हैं, तो धर्मशाला है और समर कैपिटल जो है वहाँ की शिमला बना दी है। तो यहाँ पर जो है समर कैपिटल इसलिए बनाई जाती है कि वहाँ पर गर्मी में भी अच्छे से काम कर पाएँ, क्योंकि वहाँ थोड़ा ठंडा रहता है। तो ये गैरसैंण भी ग्रीष्मकालीन राजधानी है। जैसे जम्मू एंड कश्मीर पहले राज्य था, अभी वहाँ पर सेंट्रल टेरिटरी है तो या यूनियन टेरिटरी है, तो वहाँ पर भी दो राजधानी है, जम्मू है और श्रीनगर है। तो श्रीनगर जो है वहाँ की ग्रीष्मकालीन राजधानी है। आंध्र प्रदेश में भी दो तीन राजधानियाँ बनाने की बात हो रही है, लेकिन वो ग्रीष्मकालीन वगैरह नहीं है, वो अलग राजधानी है। वो अलग राजधानी होने का मतलब एग्जीक्यूटिव कैपिटल अलग और जुडिशियल कैपिटल अलग, उसके बारे में है। यहाँ के सीएम है उत्तराखंड के, गवर्नर, कैपिटल, नेशनल पार्क के मैंने लिखे हैं, इनको आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि इस व्यक्ति को हाल में विकास और शांति के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो ब्रांड एम्बेसडर संयुक्त राष्ट्र का, ये जो संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र संघ का मतलब यूनाइटेड नेशन का नहीं है, विकास और शांति के लिए संयुक्त राष्ट्र, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो पुराने आप कह सकते हैं कि जितने भी नौकरशाह हैं उनका, उन डिप्लोमेट्स हैं या फिर इंटरनेशनल सिविल सर्वेंट्स हैं या पॉलिटिकल मिनिस्टर्स हैं, एंटी करप्शन एक्टिविस्ट हैं, उनके बना द्वारा बनाया गया ऑर्गेनाइजेशन है। और इसमें जो है एम नेत्रा, ये एक लड़की है जिसने अभी सारी कमाई जो है अभी कोविड नाइन्टीन के इलाज में दे दी थी अपने पिता को दो जोर दबाव देकर, तो इसीलिए एम नेत्रा को गरीबी से लड़ने के लिए और इन सारी चीज़ों के लिए इसका गुडविल ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तमिलनाडु की रहने वाली है एम नेत्रा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कौन रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड से सम्मानित करने वाला पहला भारतीय, तो जावेद अख्तर हैं। और ये पुरस्कार जो क्रिटिकल थिंकिंग और ह्यूमन वैल्यूज़ के लिए दिया जाता है, तो जावेद अख्तर ऐसे पहले भारतीय जिनको ये सम्मानित किया गया, यूएसए के द्वारा ये दिया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि इस देश ने हाल ही में अपना पहला ऑनलाइन एक्सचेंज जो है ऑनलाइन कचरा एक्सचेंज प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, तो राज्य है ये आंध्र प्रदेश। और सारा एक प्लेटफॉर्म के माध्यम से कचरे के जहाँ स्टार्टिंग से लेकर उसके डिस्पोजल तक सारा ऑनलाइन हो जाएगा। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ पर अच्छी होगी ताकि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट भी अच्छे से हो पाएगा वहाँ पर। सीएम है जगन मोहन रेड्डी, विश्व भूषण हरिचंदन वहाँ के हैं, कैपिटल नेशनल पार्क के सारे मैंने लिखे हैं, ये पढ़िएगा आप। नेक्स्ट है कोरोना मरीजों के लिए विकसित किए गए विश्व के पहले पहले इंटरनेट चालित रोबोट का क्या नाम है, तो ये कोरोबोट है। और कोरोना का जो इन्फेक्शन जिस तरीके से फैल रहा है उसमें ये रोबोट जो है अच्छा काम कर सकता है, क्योंकि इसके लिए मरीजों को खाना देना और सारी चीज़ों करने के लिए काम आ सकता है। एक त्रिडोकर नाम के व्यक्ति हैं, प्रतीक त्रिडोकर, तो प्रतीक त्रिडोकर ने जो है ये विकसित किया है, पुणे के हैं ये, इन्होंने विकसित किया है। भारत में टैलेंट की कमी नहीं है। हाल में भारतीय एयरफोर्स ने चंडीगढ़ की तीन बेस रिपेयर द्वारा विकसित किए गए अर्पित में ए का क्या नाम है, तो ये अर्पित क्या है उसके बारे में आपको बता दूं, ये है airborne rescue pod for isolated transformation, यानी airborne, air A for airborne, R for rescue, P for P for pod, I for isolated और टी फॉर ट्रांसपोर्टेशन। यानी कि जो पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ पर कोई कोविड नाइन्टीन का पेशेंट अगर आ जाता है तो इस तरीके से ये विमान है, मान लीजिए इस विमान में एक छोटा सा पॉड बनाया गया, उस पॉड में उस मरीज को लाकर आ सकते लेकर आ सकते हैं। आप सोच रहे होंगे कि पेटी वगैरह में बंद करके ला सकते हैं, ऐसा नहीं है। उसमें सारी मेडिकल इक्विपमेंट वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, अच्छे से बैठने की जगह है, बहुत सारी सुविधाएँ हैं उसमें। तो उस पॉड को डेवलप किया गया अर्पित को, तो ए फॉर एयरबोर्न आपका थर्ड नंबर आंसर होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें खालिस्तान जो कई बार संप्रभु राज्य की मांग के कारण चर्चा में रहा है, कि इससे संबंधित सिख समुदाय से संबंधित है, इसके बारे में मैंने डिटेल दस तारीख को बताया हुआ है, तो आप अच्छे से देख लीजिएगा। खालिस्तान यहाँ यहाँ ये जो ये ये राज्य इतना सारा ये खालिस्तान की मांग करता है, तो अलग समूह है। इसके बारे में ऑपरेशन ब्लू स्टार के बारे में, इंदिरा गांधी के बारे हत्या के बारे में, सिख विरोधी दंगों के बारे में सारा मैंने डिटेल से बताया हुआ है आपको। सोशल बबल हाल ही में चर्चा में था, कोरोना के खिलाफ लड़ाई में प्रभावी हो सकते हैं, किस देश में सफलतापूर्वक इनका प्रयोग किया गया, तो न्यूजीलैंड में सोशल बबल का प्रयोग किया गया, यानी आपकी फैमिली और आपके जो साथ वाले हैं उनको मिलाकर ही मिलने की अनुमति दे दी जाए और एक सोशल बबल क्रिएट कर दिया जाए ताकि कोई भी इन्फेक्शन हो तो उन्हीं लोगों को क्वारंटाइन करना रहे जो इनसे रिलेटेड जो सोशल बबल के अंदर थे। और ये न्यूजीलैंड है, आप देख लीजिए ये न्यूजीलैंड है और ये ऑस्ट्रेलिया के पास में है, ओशियाना जो है हम इसको बोलते हैं, और यहाँ पर वेलिंगटन यहाँ की राजधानी है। ये नॉर्थ न्यूजीलैंड है और ये साउथ न्यूजीलैंड है। तो स्पेसिफिक जो है ये यहाँ पर ज़्यादा पॉपुलेशन है न्यूजीलैंड की। नेक्स्ट की अगर हम बात करें यहाँ पर है, किस देश के सदन ने हाल ही में एक बिल को पास किया है और उस बिल के अकॉर्डिंग उन्होंने क्या किया है कि भारत के क्षेत्र है काला पानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा, उसको संविधान संशोधन द्वारा अपने नक्शे में पारित किया जाएगा। और आज जब मैं न्यूज़ बना रहा हूँ तो वो बिल भी पास हो गया है, यानी संविधान संशोधन भी हो गया है। ये देश का नाम है नेपाल। काफ़ी सारा मैंने डिप्लोमेटिक इस पर डिस्कशन किया था, तो अभी मैं सिर्फ आंसर दे रहा हूँ। ये नेपाल के prime minister, PM, capital currency, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें विश्व में कौन सा सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म होगा, तो ये चौदह सौ चौदह सौ मीटर लंबा करीब हुगली रेलवे स्टेशन होगा कर्नाटका में, तो ये सबसे बड़ा है। अभी गोरखपुर है तेरह सौ साठ मीटर। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि किस देश ने येल विश्वविद्यालय के द्वारा द्विवार्षिक पर्यावरण निष्पादन इंडेक्स पहले स्थान प्राप्त किया है, तो ये डेनमार्क है जिसमें पहला स्थान आया है। भारत की रैंक जो है एक सौ अड़सठवीं है एक सौ अस्सी में से, तो भारत तो काफ़ी नीचे है इसमें। और ये जो और ये जो रैंकिंग है ये हर दो साल में एक बार होती है और भारत की रैंकिंग इतनी ख़राब है कि इससे नीचे केवल अफगानिस्तान है, बाकी सारी कंट्रीज जो हैं साउथ एशिया में भारत से ऊपर है। नेक्स्ट अगर हम बात करें थैंक्स मॉम नाम का अभियान जो है कहाँ चलाया गया है, तो ये जो है यहाँ चलाया गया है मध्य प्रदेश में। और आपको पता होगा कि इसमें क्या है, वृक्ष लगाएंगे और उनकी केयर जो है अपनी माँ की तरह की जाएगी, इसलिए थैंक्स मॉम नाम अभियान चलाया गया है। पहली बार भारत में किस राज्य का राज्य गीत जो है उत्कल जननी नाम से घोषित किया गया है। राज्य गीत पहली बार ही किसी राज्य ने घोषित किया है और ये है करने वाला ओडिशा। तो उड़ीसा के बारे में मैंने पिछली बार बताया था बहुत सारी चीज़ें, कौन वहाँ पर सीएम, गवर्नर वगैरह है, और ये एक इन्फॉर्मेशन और आप ऐड कर लीजिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, यहाँ पर देखिए ये मैंने वापस भी लिख दिया है, नेशनल पार्क वगैरह है, कोणार्क सन टेम्पल, गहिरमाथा बीच, चिलिका लेक, वो सारी चीज़ें मैप में भी आप देख सकते हैं। किस राज्य में ऑयल इंडिया लिमिटेड के तेल कुएं में रिसाई के बाद आग लगने की घटना हुई? तो ये आसाम में बहुत बड़ी ट्रेजेडी अभी चल रही है और यहाँ पर जो तेल के कुएँ हैं वहाँ से गैस भी निकलती है, तो उन तेल के कुएँ में जो यहाँ पर जैसे होल हो जाते हैं कुकर, प्रेशर कुकर के टाइप जैसे, मान लीजिए प्रेशर कुकर अगर बंद नहीं हुआ है तो साइड से जो गैस निकलती है उसी तरीके से यहाँ पर गैस निकल रही है। सिंगापुर से टेक्नीशियन को भी बुलाया गया है, लेकिन अभी आग कंट्रोल में नहीं आई है यहाँ पर। नेक्स्ट अगर हम बात करें, यहाँ पर जो सीएम वगैरह, गवर्नर, कैपिटल, नेशनल पार्क ये मैंने लिखे हैं, ये पढ़ते रहिएगा आप। हाल में कहाँ पर केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की अट्ठारहवीं बेंच को स्थापित किया गया है? तो ये जम्मू में स्थापित किया गया है। और केंद्रीय प्रशासनिक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल क्या होती है कि प्रशासनिक अधिकारियों, आईएएस, आईपीएस वगैरह इन सबसे रिलेटेड जो प्रशासन के काम हैं उनसे रिलेटेड मामलों के को ये सुनवाई करती है। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की बेंच जो है वो सुनवाई करती है, यानी ये सिविल, सिविल जो ऑफेंसेज होते हैं या सिविल जो कंप्लेंट्स होती है वो इसमें आती हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें ई स्टैंड्स फॉर और इन ओपेक, ओपेक में ई का क्या मतलब है? तो exporting oil, oil producing exporting countries हैं या ऑयल जो प्रोड्यूस करते हैं उसका, उसका जो है एक्सपोर्ट करने वाली ये कंट्रीज़ हैं। तो अभी क्यों चर्चा में है? अभी इसलिए चर्चा में है कि इन्होंने, इन्होंने ये बोला है कि हम जो है उत्पादन जो है ऑयल का वो घटा रहे हैं, क्योंकि अभी आपको पता होगा रेट्स बहुत कम है और ज़्यादा उत्पादन रखेंगे और इकट्ठा नहीं होंगे तो कोई भी देश अगर कम में बेचेगा तो उसको भारी नुकसान होगा और दूसरों को भी प्रॉब्लम होगी। हालांकि कई देश जो है इसमें मानते नहीं हैं, तेरह कंट्रीज़ हैं और तेरह कंट्रीज़ में जब ये घोषणा होती है कि हम ऑयल एक्सपोर्ट घटा रहे हैं या ऑयल प्रोडक्शन घटा रहे हैं तो कई लोग जो है इसको घटाते नहीं हैं और चुपके चुपके बेचते भी रहते हैं। तो इसी प्रॉब्लम को सऊदी अरब और रशिया जो है इस प्रॉब्लम को नाम देते हैं वो पिनोचियो पिनोचियो प्रॉब्लम, यानी चोरी छुपे ऑयल का प्रोडक्शन करना। तो इसी नाम से न्यूज़ जो है अखबारों में थी अभी पिनोचियो प्रॉब्लम से रिलेटेड। ये आप देख सकते हैं कि ये मैंने वहीं की Website से लिया है और ये कौन-कौन से इसके मेंबर हैं ये आप देख रहे हैं। तो ये तेरह मेंबर हैं, ये तेरह मेंबर जो है अल्जीरिया, अंगोला वगैरह सारे हैं। और अगर ओपेक प्लस की बात कर लें हम तो ओपेक प्लस में दस मेंबर और हो जाते हैं जिसमें रशिया भी शामिल है। तो अभी रशिया और सऊदी अरेबिया के बीच में डील होना बहुत बड़ा संकेत है, क्योंकि सऊदी अरेबिया जो है वो अमेरिका का सहयोगी है और अभी ऑयल के कारण जब इकोनॉमिक हित आते हैं तो आप देखिएगा रशिया और ये दोनों भी साथ में हो जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करें, क्योंकि सबसे बड़ा रुपया वाली कहानी यहाँ पर चरितार्थ चरितार्थ हो रही है। नेक्स्ट अगर हम बात करें भारत के इस पहली सोलर ऊर्जा द्वारा चालित फेरी को हाल में गुस्तावे ट्रोवे पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये आदित्य नाम की फेरी है। फेरी का मतलब बोट इस तरीके की। ये ऊपर पैनल लगे आपको दिख रहे होंगे। ये पैनल जो है सोलर सोलर ऊर्जा संचालित है और इससे बिजली मिलती है इसको। तो केरला में संचालित होती है आदित्य फेरी। एशिया से पहली एंट्री थी इस पुरस्कार के लिए। नॉर्थ कोरिया ने हाल में किस देश के साथ सभी संचार लाइनों को बंद कर दिया? तो इसका झगड़ा हमेशा साउथ कोरिया से चलता रहता है। यहीं पर यहाँ चीज़ें हुई है। किम जोंग उन ने सारा बंद कर दिया है। ये इनकी सिचुएशन भी देख सकते हैं, नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया। और साउथ कोरिया की जो कैपिटल है और ये यहाँ पर है, इसका नाम है सियोल। और यहाँ जो नॉर्थ कोरिया है इसकी कैपिटल है प्योंगयांग। दोनों की करेंसी वॉन है। ये साउथ कोरिया के जो हैं वो लोकतांत्रिक देश है, यहाँ पर लोकतंत्र है। और ये जो है तानाशाही है नॉर्थ कोरिया, तो इसकी बाउंड्री चाइना से लगती है, तो वहाँ का सपोर्ट भी इसको आ, मिलता रहता है। और अगर नॉर्थ कोरिया की बात करें तो वहाँ पर आपको पता ही होगा किम जोंग उन का शासन है, किम जोंग उन का शासन है। और अगर साउथ कोरिया की बात करें तो वहाँ पर मून जे इन है, Moon Jae in, Moon Jae in. Next की अगर बात करें, शांति स्थापित करने के लिए अमेरिका के साथ किए गए समझौते के तहत तालिबान के तीन हज़ार बंदियों को छोड़ा है किसने? तो ये है अफगानिस्तान ने छोड़ा है। पूरी डिटेल मैंने आपको बताई थी उस दिन कि अफगानिस्तान की क्या कहानी है। ओसामा बिन लादेन से लगाकर, तालिबान से लगाकर, अब्दुल्ला अब्दुल्ला से लगाकर, वहाँ के जो अशरफ गनी वहाँ के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति हैं उनसे लेकर सारी चीज़ें मैंने बात की थी। अभी आप फिलहाल लोकेशन देख लीजिएगा, ये अफगानिस्तान है, ये भारत है और भारत यहाँ से सीधा रूट चाहता है लेकिन मिलता नहीं है। हालांकि अफगानिस्तान की बाउंड्री यहाँ भारत में मिलती है, लेकिन आपको पता होगा ये पीओके का क्षेत्र है। तो ये सारी चीज़ें मैंने डिस्कस की थी, आपको मैप से पढ़िएगा, बहुत अच्छा आपको रहता है। यहाँ के प्रेसिडेंट, कैपिटल और करेंसी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें आ, किस प्लेस पर बिग डाइवर्सिटी पार्क उत्तराखंड का हाल ही में बनाया गया है, तो ये हल्द्वानी है। हल्द्वानी में सबसे बड़ा बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाया गया है, इसको बोलते हैं जैव विविधता पार्क, जैव विविधता पार्क। और ये जो जैव विविधता पार्क है, जैव विविधता दिवस है, वो बाईस मई को मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा। तो बहुत सारी वनस्पतियों के लिए जैव विविधता पार्क हल्द्वानी में बनाया गया है। उत्तराखंड के सीएम वगैरह सारे मैंने लिखे हैं, देखिएगा इनको। किस कलर का आइडेंटिफिकेशन जो है बी एस सिक्स वाहनों के लिए नंबर प्लेट पे, ऐसी नंबर प्लेट है मान लीजिए, उसके ऊपर एक सेंटीमीटर की पट्टी जो है लेफ्ट साइड में इधर होगी, तो कौन से कलर की होगी, तो ग्रीन कलर की पट्टी होगी। बी एस सिक्स जो है अप्रैल दो हज़ार बीस से भारत में लागू है, एक अप्रैल दो हज़ार बीस से। एक वॉल्केनिक क्रेटर की लेक है लोनार लेक, ये इसका कलर चेंज हो गया, तो हाल ही में ये कहाँ पर स्थित है बताना है आपको, तो ये महाराष्ट्र में स्थित है। और ये लेक का फोटो आप देखेंगे तो पता लग जाएगा इसका कलर चेंज हो गया। तो ये कलर चेंज जो है एल्गी के कारण या फिर सेलेनिटी लवणता के कारण जो है बोला जा रहा है। तो अभी वैज्ञानिक जो है श्योर नहीं है, हालांकि पहले भी ऐसा कलर चेंज हुआ है लेकिन इस बार थोड़ा ज़्यादा डार्क जो है ये हुआ है। और which of the following has been appointed as the ambassador of India to Switzerland? तो स्विट्जरलैंड में इंडिया के एम्बेसडर जो है मोनिका कपिल मेहता की गई हैं, रवीश कुमार फिनलैंड में है, ये डब्ल्यू एच ओ में स्थायी प्रतिनिधि है और ये डब्ल्यू टी ओ में, सॉरी डब्ल्यू टी ओ में स्थायी प्रतिनिधि और यूनाइटेड नेशन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि है टी एस त्रिमूर्ति। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कृष्णा रिवर जो है कहाँ पर नहीं बहती है, तो ये तमिलनाडु में नहीं बहती है। ये मैप इसीलिए रखा था मैंने कि ये जो है कृष्णा रिवर ऐसे बहती है, मान के चलिए आप, ये ऐसे बहती है और ये ऐसे होके यहाँ से होके ये जो है ये डेल्टा बनाती है। तो चार राज्य महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक, इन चार राज्यों में बहती है। इसके लिए विवाद चल रहा है अभी आंध्र प्रदेश और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में, तो ये आपको पूछा जा सकता है। ये आपका देखिए मैप भी है, ये स्टेट की बाउंड्री जो वाइट कलर में दिख रहा है आपको स्टेट की बाउंड्री है, तो ये जो है महाराष्ट्र की बाउंड्री है आप देख सकते हैं, और ये जो है आपको दिख रहा होगा कि ये कर्नाटका की बाउंड्री है, और ये पहले जो है यहाँ पर एंटर होती है भीमा, कृष्णा और तुंगभद्रा, ये तीनों नदियाँ हैं। ये यहाँ पर आती है महाराष्ट्र से, और ये तुंगभद्रा जो है यहाँ पर बहती है, इसकी सहयोगी नदी है कर्नाटक में। और फिर जो है यहाँ पर पहले आंध्रा में आती है, फिर तेलंगाना में जाती है, इनकी बाउंड्री बनाती है और ये यहाँ पर गिरती है बंगाल की खाड़ी में। नेक्स्ट अगर हम बात करें गोमती मुर्मुथु जो है किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड, जिनको हाल ही में भी चार साल के लिए बैन किया गया है, तो स्प्रिंटर है, धावक हैं और डोप टेस्ट में फेल होने के कारण इनको बैन कर दिया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कौन सा पर्सन अपॉइंट किया गया फर्स्ट अफ्रीकन अमेरिकन एयरफोर्स का चीफ, यूएसए में एयरफोर्स का मुखिया किसे बनाया गया है, तो चार्ल्स क्यू ब्राउन नाम है इनका, चार्ल्स क्यू ब्राउन। इनको पहली बार किसी श्वेत को वहाँ पर एयरफोर्स का मुखिया बनाया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये जो देखिए ये मूर्ति उनकी नहीं है, ये मूर्ति जो है मैं बता रहा था आपको कि जॉर्ज फ्लॉयड के जो दंगे हो रहे हैं वो कई सारे शहरों में फैल गए हैं, बेल्जियम में फैल गए हैं, यूएसए में फैल गए हैं, साउथ अफ्रीका में फैल गए हैं, और जितने भी इंपीरियलिज्म यानी साम्राज्यवाद से संबंधित, उपनिवेशवाद से संबंधित, रंगभेद से संबंधित, नस्ल भेद से संबंधित, जातिवाद से संबंधित जितने भी सारे स्टेचूज़ हैं, मूर्तियाँ हैं जिन्होंने कभी गलत काम किया था, ये बेल्जियम के राजा लियोपोल्ड सेकेंड यहाँ पर लिखा हुआ है, पढ़ लीजिएगा आप। इनकी जो है एंटवर्प में टाउन में मूर्ति हटा दी गई क्योंकि इन्होंने भी क्या किया था उस समय अफ्रीका में बहुत सारा शोषण किया था और अपने शहरों को विकसित करने के लिए सारी चीज़ें की थी। जैसे देखिए ये एक मूर्ति है जो लंदन में गिराई गई, यहाँ पर इनका नाम है कॉल्स्टन, नाम इनका यहाँ पर देखिए एडवर्ड कॉल्स्टन। तो सेवन, सेवनटीन सेंचुरी में दासों का व्यापार करते थे। इसी में जो है गांधी जी भी ये समझिएगा कि इनको भी गांधी जी को कई सारे लोगों ने यहाँ पर लपेट लिया है और गांधी जी को रेसिस्ट बोल दिया। एक्चुअली ये बहुत ही दुखद है भारत के लिए, ये एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा भी हो सकता है चाइना का, यहाँ पर देखिए, और ये बहुत गलत है। गांधी जी इस तरीके से नहीं थे, लेकिन गांधी जी को कई लोग जो है यहाँ पर साउथ अफ्रीका में तो कैंपेन चल रहा है अभी, गांधी मस्ट फॉल, यानी कि घाना में, सॉरी। और ये यहाँ पर क्यों कर रहे हैं कि ये इनका कहना है गांधी जी ने ऐसा बोला था कि साउथ अफ्रीका की जो नस्ल है वो भारतीयों से कमज़ोर है, लेकिन आपको पता होगा साउथ अफ्रीका में तो काले लोगों को, अश्वेत लोगों को लड़ने के लिए गांधी जी ने कितना काम किया है। तो गांधी जी ने अपना पूरे जीवन का एक बड़ा हिस्सा जो साउथ अफ्रीका में किया है, साथ ही साथ उन्होंने अहिंसा की बात की है, सर्वोदय की बात की है। तो गांधी जी के ऊपर ये आरोप गलत साबित होंगे या वर्ल्ड कम्युनिटी के को हमें अवेयर करना पड़ेगा गांधी जी के बारे में। Ramon Magsaysay award is given by which of the following country? Philippines के द्वारा दिया जाता है, इस साल कैंसिल हो गया, पिछले साल पत्रकारिता में रवीश कुमार को मिला था। United Nation has cut down the help under World Food Programme. World Food या विश्व खाद्य प्रोग्राम के तहत यूनाइटेड नेशन ने किस कंट्री को दी जाने वाली सहायता को रद्द कर दिया है। और ये यहाँ पर वर्ल्ड का सबसे बड़ा ह्यूमैनिटेरियन यानी मानव संकट उपलब्ध हो गया है, भूख से मर जाएंगे लोग, इतना बड़ा संकट है। मिडिल ईस्ट में कंट्री है, तो कौन सी कंट्री है? यमन कंट्री। इसकी पूरी कहानी मैंने बताई थी, हाउती विद्रोहियों की कहानी बताई थी, शिया सुन्नी की बताई थी मैंने, सऊदी अरेबिया और ईरान कैसे यहाँ पर लड़ रहे हैं उसके बारे में बताया था, इसकी लोकेशन भी बताई थी। लोकेशन देखिए, ये इस तरीके की हालत हो रही है, आप देख के आपका दिल दहल जाए, ये बच्चों की ये हालत है वहाँ पर। तो बहुत ही बड़ा जो है मानवतावादी संकट है, यूनाइटेड नेशन के पास पैसे नहीं है और उन्होंने सहायता देने से मना कर दिया है। ये यमन की स्थिति देखिएगा, ये यमन की स्थिति है, और इधर जो है ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान आप कर सकते हैं। तो ये यमन है यहाँ पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन पे है, स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे है। यहाँ पर यमन से रिलेटेड मैंने इन्फॉर्मेशन दी है, इसको आप देखिएगा। निम्न में से किस क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने भारत की वृद्धि दर जो है अगले वित्त वर्ष के लिए 9.5 रहने का अनुमान लगाया? तो फिच रेटिंग है। इन सारे जो खराब खबरों के बीच में एक अच्छी खबर भारत के लिए, लेकिन ये अगले साल के लिए, ये 2021-22 के लिए उन्होंने अनुमान लगाया। उनको लगता है कि भारत जो है उठ खड़ा होगा और डेफिनेटली हम उठ खड़े होंगे। नेक्स्ट की हम बात करें कि कौन अंतरिक्ष में स्पेस वॉक करने और समुद्र के सबसे नीचे स्थान पर जाने वाला पहला है, तो ये कैथी सुलेवन है। कैथी सुलेवन ने क्या किया है कि अंतरिक्ष में तो वॉक किया ही था इन्होंने 1984 में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में, साथ ही साथ कैथी सुलेवन ने जो समुद्र में सबसे डीप स्थान है वो डीप स्थान पर इन्होंने क्या किया, ये मेरियाना ट्रेंच है, देखिए यहाँ पर ग्यारह सौ ग्यारह किलोमीटर नीचे है, करीब 36,200 फीट नीचे जो है ये चली गई हैं। और कैसे गई हैं ये, तो ये देखिए ये छोटा सा कैप्सूल टाइप होता है और ये आपको दिख रहा होगा ये समंदर का तल है और ये तल में जो है ये इस तरीके की खाई बनी हुई है। तो ये जो खाई बनी हुई है ये पानी भरा हुआ है पूरा, तो ये खाई में जो है यहाँ से ये, ये एंटर करते हैं और ऐसे जाते हैं। तो समुद्र में सबसे नीचे जाने वाली महिला भी बन गई और अंतरिक्ष में उड़ने वाली महिला भी, दोनों एक साथ कार-, कारनामा करने वाली पहली महिला है, पहली पर्सन है। कौन सा राज्य खाद्य सुरक्षा इंडेक्स में पहले स्थान पर रहा है? तो <clears throat> खाद्य सुरक्षा इंडेक्स में पहले स्थान पर रहने वाला राज्य है गुजरात। और अभी हाल ही में इंडेक्स जारी हुआ था, इसमें गुजरात ने क्या किया है, सबसे पहले स्थान प्राप्त किया है। हालांकि छोटे राज्यों में अगर बोलें तो गोवा का स्थान है और ये जो है एफ एस ए आई है, Food Safety and Standards Authority of India जो है उसके द्वारा ये रैंक जारी की गई, जिसकी स्थापना 2011 में हुई और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। और वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे भी मैंने इसी वीडियो में बताया आपको 7 जून को मनाया जाता है और वर्ल्ड फूड डे जो है वो 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। सिक्योरिटी वाला 7 जून को है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये यहाँ पर गुजरात के सीएम वगैरह सारे मैंने लिखे हैं, ये आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट अगर हम, ये गुजरात का, गुजरात का तट है, गुजरात कहाँ पर है, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है।
किन, कौन सा शिक्षण संस्थान राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क में पहले स्थान पर आया? तो आईआईटी मद्रास ने ये पहला स्थान हासिल किया, सेकंड स्थान पर आईआईएससी बेंगलुरु है। एक क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग भी जारी हुई थी, उसमें आईआईटी मुंबई पहले स्थान पर था, ये वर्ल्ड रैंकिंग थी, इसमें पहले स्थान पर था और दूसरे स्थान पर ये बेंगलुरु था। तो भारत में ये पहला है, ये दूसरा है और विश्व रैंकिंग में ये पहला है, ये दूसरा है। हालांकि इसमें इक्कीस संस्थान है भारत के एक हज़ार में, लेकिन भारत के सौ में कोई भी नहीं है क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में। <clears throat> और इस क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में जो पहले स्थान पर है वो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी एमआईटी है अमेरिका का। अगला क्वेश्चन है, किस दिन विश्व बाल विरोधी दिवस मनाया जाता है? बाल श्रम विरोधी दिवस मनाया जाता है। बारह जून को दिवस मनाया जाता है। कैलाश सत्यार्थी का नाम आप जानते होंगे। कैलाश सत्यार्थी ने बाल श्रम के लिए बहुत काम किया। दो हज़ार चौदह में नोबेल पुरस्कार भी मिला था उनको। और बाल श्रम जो है एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, हमें लगता नहीं है क्योंकि हम बाल श्रमिक नहीं हैं, लेकिन इनका मानसिक शारीरिक विकास नहीं हो पाता है, एजुकेशन से वो अलग रह जाते हैं। तो एक सौ बावन मिलियन जो है करीब अनुमान है पूरे विश्व में जो है इतने लोग जो हैं बाल श्रमिक, और कोविड नाइन्टीन के कारण ये प्रॉब्लम और बढ़ने वाली है। कौन सा देश अपना मंगल मिशन होप मार्स मिशन के नाम से भेजने वाला है? मिशन होप मार्स, इस नाम से मिशन भेजने वाला है मंगल पर। पहला खाड़ी देश है, पहला अरब देश है, तो इसका नाम है यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट जो है ये भेजने वाला है, नहीं जापान के सहयोग से भेजने वाला है ये। ये यूएई की आप पोजीशन देख लीजिए, यहाँ पर ये यूएई है और यहाँ की राजधानी अबू धाबी है। A stands for PM care. PM care एक फंड है, आपको पता होगा, मार्च के महीने में प्रधानमंत्री के द्वारा बनाया गया था। और ये जो पीएम केयर्स फंड था, इसमें, इसमें क्या चीज़ें हैं कि अभी हाल ही में पीएम केयर्स फंड में स्पेसिफिकली पीएम केयर फंड की जो आरटीआई से रिलेटेड बात चल रही थी, पीएम केयर फंड में बात चल रही थी कि अ, क्या ये संबंधित है आरटीआई से, क्या इसकी इन्फॉर्मेशन जो है पब्लिक को सौंपनी चाहिए, तो उसी संदर्भ में इसका काफ़ी चर्चा में था। साथ ही साथ इसकी ऑडिटिंग भी चर्चा में थी और, और भी अन्य कारणों से ये चर्चा में था। तो अभी यह बोला गया है कि पीएम केयर्स फंड जो होगा उसका <clears throat> उसका जो ऑडिटिंग होगा वो एक सार्क नामक संस्था से करा दी जाएगी और यही, यही संस्था जो है P prime minister national relief fund जो है वो उसकी भी ऑडिटिंग करती है, तो उसके द्वारा इसकी ऑडिटिंग कर दी जाएगी। हालांकि आरटीआई में लाने से इसको मना कर दिया गया है और इसमें से इकतीस सौ करोड़ रुपए वेंटिलेटर्स के लिए प्रधानमंत्री ने दिए थे। तो इसका, इसका जो फुल फॉर्म होगा, यहाँ पर ये असिस्टेंस है इसका, तो ए का मीनिंग तो, लेकिन अगर फुल फॉर्म होगा तो प्रधानमंत्री citizen assistance and relief, citizen assistance and relief in emergency situation, इसका पूरा नाम है। ये पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। विश्व बैंक ने उन्नीस सौ पचास करोड़ रुपए की राशि किसको ऋण दी है? तो उन्होंने वेस्ट बंगाल है, तो कोविड नाइन्टीन के कारण और इंडस्ट्रियल इंफ्रा के कारण ये राशि दी गई है। और एशियाई शेरों की संख्या में भी हाल ही में वृद्धि हुई दो हज़ार पंद्रह की तुलना में उनतीस परसेंट। तो कहाँ पर हुई है? तो गुजरात में। गिर नेशनल पार्क गुजरात का बहुत फेमस है और साउथ अफ्रीका के बाहर जो है वहाँ पर एशियाई शेर है। एशियाई शेर जो है इस तरीके के एशियाई शेर होते हैं, ये बाल देख रहे होंगे तो बब्बर शेर टाइप एशियाई शेर ये, ये बोलते हैं इनको। और ये टाइगर हैं, आप फ़र्क तो समझते ही होंगे लेकिन मैं बता रहा हूँ फिर भी, ये धारियाँ होती हैं, इनको टाइगर बोलते हैं, बाघ बोलते हैं इनको, जबकि हम इन्हीं को शेर बोलते हैं, तो ये टाइगर हैं।
और टाइगर की गणना चार साल में होती है और लॉयन जो मैंने पीछे बताया, शेर जो है, उनकी गणना पाँच साल में होती है। दो हज़ार पंद्रह में लास्ट हुई है और ये दो हज़ार अट्ठारह में हुई है, तो अगली जो है दो हज़ार बाईस में होगी। और ये जो दो हज़ार बीस में होनी थी, हालांकि कैंसिल हो गई थी, लेकिन इन्होंने क्या किया, फिर भी एक एस्टिमेशन लिया है कि शेरों की गणना में गिर में वृद्धि हुई है। खाद्य पुरस्कार, विश्व खाद्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया तो रतन वाटल हैं। सॉइल कंजर्वेशन यानी मिट्टी के संरक्षण के लिए इन्होंने काम किया। और ये जो है पुरस्कार दिया जाता है जो आपका संस्था है नॉर्मन बोरलॉग के द्वारा बनाई गई है, फाउंडेशन एक नॉर्मन बोरलॉग के द्वारा बनाया गया है, जिनको हम विश्व में हरित क्रांति के जनक बोलते हैं, उनके द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है वर्ल्ड फूड प्राइज़। तो इसी नाम से संस्था भी इन्होंने बना रखी है, वर्ल्ड फूड प्राइज़ फाउंडेशन। तो ये हमारा आज का जीके का सेशन था। मैंने काफ़ी ट्राई किया है कि थोड़ा शॉर्ट वीडियो बनाऊं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बना सकते, फिर भी मैंने काफ़ी सारी डिटेल देने की कोशिश की है। अगर आपको इतनी सारी जानकारी और डिटेल में चाहिए तो आप डेली वीडियो ज़रूर देखिएगा, नौ बजे का टाइम रहता है, डेली दस फैक्ट में लेकर आता हूँ। तो thank you so much for watching the video और मिलते हैं अगले वीडियो में।